लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर भागलपुर में महागठबंधन की ओर से प्रत्याशी के नामों पर चल रहा घमासान थम गया है। रविवार को कांग्रेस केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में बिहार के भागलपुर, किशनगंज और कटिहार सीट पर चर्चा हुई, जिसमें काफी गहन चर्चा के बाद जहां कटिहार लोकसभा सीट से तारिक अनवर और किशनगंज से मोहम्मद जावेद के नाम पर सहमति बन गई, लेकिन भागलपुर लोकसभा सीट पर पेच फंस गया और प्रत्याशी के नाम पर फैसला होल्ड कर दिया गया। बताया जा रहा है कि भागलपुर सीट के लिए एमएलए अजीत शर्मा, प्रवीण सिंह कुशवाहा, परवेज जमाल समेत कई नामों पर चर्चा हुई, लेकिन जाति आधार पर प्रवीण सिंह कुशवाहा और अजीत शर्मा के नाम पर मामला लटका रहा, जबकि इसके कारण रविवार को आने वाला फैसला सोमवार की बैठक पर टल गया। वहीं सोमवार को भी लंबी बैठक के बाद भी फैसला नहीं आ सका, लेकिन मंगलवार की दोपहर बाद भागलपुर सीट के लिए कांग्रेस द्वारा तीसरी बार भागलपुर विधानसभा से एमएलए चुने गए कांग्रेस नेता अजीत शर्मा के नाम का ऐलान कर दिया गया। इधर भागलपुर लोकसभा चुनाव के लिए अजीत शर्मा के नाम को लेकर पहले से ही कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन पहले तो भागलपुर सीट के लिए राजद और कांग्रेस के बीच मामला लटका रहा, जबकि अंततः यह सीट कांग्रेस के खाते में आ गई, जिसके बाद पार्टी में दावेदारी को लेकर गहन मंथन हुआ और आखिर में टिकट की बाजी भागलपुर नगर विधायक अजीत शर्मा के हाथ लगी। हालांकि फिलहाल इसको लेकर अजीत शर्मा ने पार्टी आलाकमान और प्रदेश नेतृत्व के साथ महागठबंधन के सहयोगी लालू प्रसाद यादव के प्रति आभार व्यक्त करते हुए पार्टी सिंबल लेकर आने के बाद 4 अप्रैल को वो अपना नामांकन पर्चा दाखिल करेंगे, जबकि चुनाव और जनसंपर्क को लेकर समर्थकों एवं कार्यकर्ताओं द्वारा युद्ध स्तर पर तैयारी शुरू कर दी गई है। विधायक अजीत शर्मा ने कहा कि पार्टी ने जो भरोसा उन पर जताया है उसे वो टूटने नहीं देंगे और भागलपुर की जनता ने इस बार बदलाव का फैसला करते हुए उन्हें भागलपुर के विकास के लिए लोकसभा चुनाव में जीत दिलाकर सांसद में भेजने का मन बना लिया है। इसके अलावा उन्होंने निवर्तमान सांसद सह एनडीए प्रत्याशी अजय कुमार मंडल पर भी जमकर निशाना साधा। इधर अपने नेता अजीत शर्मा को भागलपुर लोकसभा का प्रत्याशी बनाए जाने पर विधायक अजीत शर्मा के समर्थकों ने जमकर आतिशबाजी कर जश्न मनाया और कार्यकर्ताओं ने जीत का दावा भी किया।
क्या संशय था जो आप संशय घड़ी खत्म हो गई? हाँ, निश्चित तौर पर पूरी जनता का जो अपेक्षाएं थी कि मुझे चुनाव लड़ना चाहिए लोकसभा में, आज जब अनाउंसमेंट हुआ एआईसीसी में कि हम चुनाव लड़ रहे हैं, संशय इसको मत बोलिए, जनता की आवाज थी कि विकास के लिए अजीत शर्मा को चुनाव लड़ना चाहिए, जबकि मैं विधायक हूं यहाँ, फिर भी जनता चाहती थी मैं लोकसभा चुनाव लड़ूं। इसलिए जनता की आवाज हमारे पार्टी के आला कमानों ने, चाहे वो राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे साहब हों, आदरणीय राहुल गांधी हो, मैडम सोनिया गांधी हो, आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हो, तेजस्वी यादव जी हो, हमारे प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह हो, सबने जनता की आवाज सुनी और मुझे आज उम्मीदवार बनाने की घोषणा हुई है। मैं अभी पटना जा रहा हूं सिंबल लेने के लिए, उसके बाद आके चार तारीख को नॉमिनेशन करूंगा। आज नॉमिनेशन हमारे सांसद ने किया है, अजय मंडल जी ने। आप देखिएगा नॉमिनेशन में पूरी अपार भीड़ आएगी, जनता इतनी उत्साहित है, वो भीड़ को देख के समझ जाइएगा आप लोग मीडिया बंधु कि चुनाव अजीत शर्मा नहीं, विकास की जीत होगी, भागलपुर की जनता की जीत होगी।